तो ये वीडियो है Realme 7 के बारे में, Gcam port के बारे में, स्टॉक कैमरा के साथ Gcam को कंपेयर करेंगे। आप कौन सा पोर्ट है, ये पोर्ट वो पुराने वाला ही पोर्ट है जो सिक्स एंड सिक्स आई में मैंने वीडियो बनाई थी। सेवन के लिए भी वीडियो बना चुका हूँ, बट उतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है वीडियो। एंड मुझे लगता है कि आपको इस पोर्ट के बारे में जानना चाहिए अगर आप सेवन के यूज़र है। सेवन के बहुत सारे यूज़र है। एंड ये Gcam का सेवन पॉइंट थ्री वाला जो ये ब्यूरियल पोर्ट है, आप देख सकते हैं अगर आप फोकस कर पाए तो। हाँ, तो seven point three point zero one eight ये ब्यूरियल पोर्ट है और वीडियो पहले बना चुके हैं। और जो लास्ट अपडेट आया है A.71 का, उसके बाद कैमरा में इंप्रूवमेंट आई है, फ्रंट कैमरा में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट आया है और स्क्रीन फ्लिकरिंग वगैरह वो बाद में बताएंगे आपको। कैमरा के बारे में बात करते हैं, कैमरा इंप्रूव हुआ है बट नाइट मोड बिल्कुल भी इंप्रूव नहीं हुआ है, तो नाइट मोड अच्छा नहीं है बिल्कुल भी। एंड यहाँ पर जो है नाइट साइड अच्छी तरह से काम करता है और जो रिजल्ट्स हैं वो ज़मीन आसमान का फ़र्क आपको देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर स्टॉक कैमरे के साथ Gcam को कंपेयर करूँगा, बाकी आगे वीडियो में आप देख लो कैसे आपको ये पोर्ट इंस्टॉल करना है, क्या सेटिंग्स में चेंज करनी है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अनबायस्ड कंटेंट आपको देखने के लिए मिलेगा। और चलो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं।
तो Gcam port के बारे में आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी एकदम हल्की सी प्रमोशन कर लेता हूँ। यहाँ पर अल्ट्रा क्लियर स्क्रीन प्रोटेक्टर आपको पता है, Realme 7 का वीडियो बनाया था, पॉपुलर वीडियो है, तो अप्लाई करके रखी है मैंने ऑलरेडी, इसलिए जो इतना शाइनी दिख रहा है, मैट फिनिश है ना, उसके ऊपर जो है यहाँ पर पॉलीमर लगा के रखिए, पर आपको पता नहीं चलेगा। और आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, आपके फ़ोन के प्रोटेक्शन के लिए बढ़िया है, स्क्रैचेस वगैरह नहीं आएंगे, वैसे मैट फिनिश है तो वैसे भी नहीं आएंगे, बट लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है। और मैं नाखून से गड्ढा करने की कोशिश करूँ ताकि आपको पता चले यहाँ पर कुछ अप्लाई है, वैसे देखेंगे तो पता नहीं चलेगा। तो अच्छी चीज़ है, ट्राई कर सकते हो। स्किन्स वगैरह है कैमरा के प्रोटेक्शन के लिए, वो भी एक बार चेकआउट कर सकते हैं। जितने भी सारी चीज़ें की बात मैंने बताई, यहाँ पर बैक कवर के भी लिंक्स है, ट्राई आउट कर सकते हैं। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, Gcam का भी लिंक है, वहाँ से जाके सीधे डाउनलोड करना है। अगर अननोन ऐप को इंस्टॉल करने का परमिशन नहीं दिया हुआ तो वो दे देना है। एंड उसके बाद बात करेंगे यहाँ पर क्या सेटिंग्स में चेंज करनी है। वैसे सेटिंग्स में कुछ चेंज करनी है ही नहीं, थोड़ी बहुत यहाँ पर आप छेड़खानी कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एच डी आर प्लस में लेता हूँ, H D R plus enhance में भी मैंने लेके देखा है, अब उतना ज़्यादा फ़र्क तो मुझे नहीं दिखा, बट रिकमेंडेड है कि आप H D R plus enhanced में ही लेंगे। और यहाँ पर जो गूगल का ऑटो वाइट बैलेंस है उसे आप ऑन करके भी ले सकते हैं, नहीं ऑन करके भी ले सकते हैं। वैसे कुछ जो है मुझे फ़र्क नहीं दिखा, तो वो एक चीज़ है। बाकी यहाँ पर कुछ और चेंज नहीं करना है। आ, मैं आपको यहाँ पर इन्फो में जाके बता देता हूँ। पोर्ट देख सकते हैं seven point three point zero one eight by burial port, तो यही अच्छा पोर्ट है जहाँ पर जो है आपको नाइट साइड भी बढ़िया काम करती हुई दिखेगी। बाकी यहाँ पर कुछ चेंज यहाँ पर करना है नहीं। नीचे की ओर जैसे जाएंगे यहाँ पर एक एडवांस सेटिंग्स है, वो एडवांस सेटिंग्स में जाके आपको खाली जो मैनुअल कंट्रोल है H D R plus enhance का वो जो है ऑन कर लेना है। बाकी यहाँ पर कुछ चेंज और है नहीं।
एक जो दिक्कत आती है जब आप सेल्फी लोगे फ्रंट कैमरा से तो कभी-कभी जो ये फोर स्टॉप हो जाता है, कभी-कभी तो आती ही नहीं है सेल्फी। तो अभी जैसे आ रही है, अभी जैसे मैं और दो तीन बार क्लिक करूँगा ना तो देखोगे कि वो फोर स्टॉप हो जाएगी एप्लीकेशन। तो ये कभी-कभी दिक्कत आती है। बाकी आप पोर्ट्रेट मोड ले सकते हैं फ्रंट, जैसे आप देखा, देखा आपने यहाँ पर कि बंद हो गई, बट पोर्ट्रेट मोड जो है कभी बंद नहीं होते। पोर्ट्रेट मोड से ले लेना। पोर्ट्रेट मोड में आपको पता है एक जो ब्लर वाली एक नॉन ब्लर वाली पिक्चर आती है, तो नॉन ब्लर वाली आप यूज़ कर लेना नॉर्मल पिक्चर के लिए, तो पोर्ट्रेट मोड यूज़ कर लेना अगर ये दिक्कत आ रही है तो। बाकी सब सही है। और ये बार बार बंद होता हुआ, और नाइट साइट वगैरह सब कुछ बढ़िया काम कर रहा है। तो नाइट साइट तो भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं। H D R plus enhanced में ली गई है सारी पिक्चर्स और stock camera से H D R mode on करके। तो पहले नाइट मोड से स्टार्ट करते हैं। नाइट मोड में दिक्कत है, बहुत ज़्यादा ग्रेन्स दिखते हैं और अजीब तरह का टिंट है, ग्रीन टिंट। अगर आप कॉर्नर्स में देखेंगे तो बहुत अजीब लगता है। जैसे नाइट मोड यूज़ किया तो सब कुछ यहाँ पर स्मूथ हो जाता है और बढ़िया बढ़िया जो है यहाँ पर Gcam का जो नाइट साइट है वो बढ़िया काम कर रहा है और बढ़िया रिजल्ट्स यहाँ पर निकल के आ रहे हैं। ज़मीन आसमान का फ़र्क कह सकते हैं। यहाँ पर भी आप देखोगे कॉर्नर में अगर देखेंगे तो विजिबल नहीं है वो पार्ट, और बहुत ज़्यादा ग्रेन्स आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। और स्काई में देखेंगे तो ग्रीन टिंट एक अजीब तरह का है। तो जैसे ही Gcam यूज़ करते हैं वो सारा कुछ यहाँ पर विजिबल होता है। कॉर्नर देखिए कितना विजिबल है, जो लीव्स है, लीव्स तो नहीं, मतलब जो पेड़ है वो थोड़ा सा विजिबल और हुआ। और स्काई देखोगे कोई टिंट नहीं है। इस वाले पोर्ट में लाइट थी, तो लाइट जब रहती है तो आ, उतना ज़्यादा दिक्कत आता नहीं है। अच्छा अच्छा यहाँ पर जो मैं बोलूँगा निकल के आया सैम्पल stock camera से भी। एंड then जैसे Gcam यूज़ करेंगे तो यहाँ पर भी ज़्यादा कुछ फ़र्क है नहीं, तो ये थोड़ा आइडेंटिकल था। तो लाइट है तो सही है, वरना बहुत अंधेरा में लेते हैं, डार्क इन्वायरमेंट में लेंगे तो भाई Gcam बेटर है। डे लाइट शॉट्स की बात करते हैं यहाँ पर। अब डे लाइट शॉट्स में यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आई है A71 के बाद। पहले जो कैमरा था उससे तो थोड़ा इंप्रूव हुआ ही है, बट Gcam में डिटेलिंग बेटर है। बट ये वाली शॉट में अगर देखेंगे तो मुझे stock camera ज़्यादा पसंद आया Gcam से भी। तो किसी किसी सिनेरियोज में आप देखेंगे Gcam से भी आगे निकलता हुआ हमारा stock camera. यहाँ पर देखेंगे पेटल्स में डिटेल लॉस है stock camera में, Gcam में अच्छी जो डिटेल आपको देखने के लिए मिलेगी। नेक्स्ट वाले शॉट में आप देखेंगे यहाँ पर जो ड्रामेटिक फील है, जो बैकग्राउंड का जो टोटल ओवरऑल आप देखेंगे अगर Gcam वाला आपको बेटर दिखेगा, डिटेलिंग भी थोड़ा सा बेटर है पेटल्स में। यहाँ पर आप देखेंगे तो Realme 7 का stock camera ने रेड कलर को अच्छा प्रिजर्व किया और यहाँ पर कलर ब्लीड नहीं हो रहा है, तो stock camera मुझे ज़्यादा पसंद आया Gcam से। Gcam में देखेंगे ओवर सैचुरेटेड है, कलर ब्लीड होता हुआ। यहाँ पर आइडेंटिकल इमेज आप देखोगे, कलर को अच्छा पिक किया stock camera में। पहले क्या होता है रियलमी के फ़ोन्स में जो रेड कलर अच्छा नहीं आता था, येलो कलर भी अच्छा नहीं आता था, अभी रेड कलर अच्छा पिक हो रहा है, पर डिटेलिंग ज़्यादा है Gcam के। मतलब अगर फ्लावर के पेटल्स देखेंगे आप Gcam में बढ़िया देखने के लिए मिलेगा, बट अगर कलर पिक करने की बात आए तो मुझे जो है रेड कलर अच्छा लगा stock camera का।
फ्रंट कैमरा की बात करते हैं। फ्रंट कैमरा में एक दिक्कत है, जो स्किन टोन बहुत ज़्यादा वाइट हो जाता है, वहीं पर जो है नेचुरल लुक आपको देखने के लिए मिलेगा Gcam में। आप देखोगे स्किन टोन जो है एकदम नेचुरल है, अच्छा मतलब जो ओरिजिनल स्किन टोन है वही दिख रहा है। और अगर मेरा जो स्वेटर पहना हुआ है वहाँ पर थोड़ा सा जो है आपको टेक्सचर दिखेगा Gcam में और स्टॉक कैमरा में नहीं दिख रहा है।
बैक कैमरा पोर्ट्रेट्स की बात करते हैं, दोनों इमेज अच्छी लगी मुझे। यहाँ पर स्किन टोन भी अच्छा लगा स्टॉक कैमरा का। तो बैक कैमरा में जो वाइटिश कर दे रही है तो यहाँ पर स्किन टोन अच्छा पिक कर रही है, तो वो अच्छा लगा। और एज डिटेक्शन वगैरह सब कुछ बढ़िया है यहाँ पर। अगर डिफरेंस की बात करें तो Gcam थोड़ा सा कूलर टोन प्रोड्यूस कर रहा है, यहाँ पर थोड़ा सा वार्म टोन देखने के लिए मिल रहा है। बाकी सब सही है। और तो पोर्ट्रेट मोड के हिसाब से आप स्टॉक कैमरा यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पर Gcam नहीं भी यूज़ करोगे तो चलेगा मेरे ख्याल से। यहाँ पर स्टारी मोड से एक पिक्चर लिया स्टॉक कैमरे से, भाई बहुत बढ़िया निकल के आई और तारे भी थे उस दिन रात को मैंने लिया ये, और भाई एक नंबर एक नंबर पिक्चर निकल के आई स्टॉक कैमरे से, तो बढ़िया लगा मुझे। तो इतना ही था। आ, अच्छा कैमरा है आ, जो यहाँ पर सोनी का I M X six eighty two जो प्राइमरी सेंसर वो अच्छा काम करता है, बट फ्रंट कैमरा में थोड़ी सी आपको Gcam की ज़रूरत पड़ेगी और नाइट मोड में पड़ेगी। बाकी सब सही है। और कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट बताना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना। मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए।